Principles of Systematics module 208. Nematodes. Nematode is a phylum of invertebrate which is pseudocoelomate. यानी ये ऐसा इन्वर्टिब्रेट का फाइलम है जिसके अंदर बॉडी कैविटी तो मौजूद है, लेकिन ये बॉडी कैविटी वो तमाम जो करैक्टरिस्टिक्स हैं वो नहीं रखती जो कि एक ट्रू सिलोम के अंदर मौजूद होनी चाहिए। इसी वजह से इनको सूडोसिलोमेट कहते हैं। Their body is bilaterally symmetrical, यानी इनकी जो बॉडी है उनको दो बराबर हिस्सों के अंदर हम तकसीम कर सकते हैं थ्रू सिंगल प्लेन। उसके अलावा ये ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, यानी इनके अंदर थ्री जर्म लेयर्स मौजूद हैं, एक्टोडर्म भी मौजूद है, एंडोडर्म भी मौजूद है और मीजोडर्म भी मौजूद है। They are cylindrical in shape. ये ख्याल किया जाता है कुछ लोग इनको tube inside the tube like animals कहते हैं, क्योंकि इनकी बॉडी के अंदर जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो थ्रू आउट the body चलता है, तो ऐसे महसूस होता है कि जैसे एक ट्यूब है और उसके अंदर एक और ट्यूब है। इसी वजह से इनको tube inside the tube like digestive system या एनिमल्स हम कहते हैं। उसके अलावा they exhibit tissue level of organisation. इनके अंदर जो सीलोम है, बॉडी कैविटी है, वो सूडो सीलोमेट है। इसको फॉल्स सीलोम भी कहते हैं क्योंकि इसके अंदर ट्रू सीलोम के करेक्टर्स मौजूद नहीं है। The alimentary canal is distinct with mouth and anus, यानी बाकायदा इसके अंदर माउथ मौजूद है, इसके अंदर एनस मौजूद है और ये they are sexually dimorphic. इससे क्या मुराद है? इसका मतलब ये है इनके अंदर मेल और फीमेल अलहदा अलहदा होते हैं। उसके अलावा they are devoid of circulatory system and respiratory system. इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम है या रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो डेवलप नहीं है। They are free living और पैरासिटिक। इसमें बहुत सारी एग्जांपल्स ऐसी हैं जो फ्री लिविंग है, लेकिन बहुत सारे पैरासाइट्स हैं। Parasitic nematodes cause disease in the host. जिस बॉडी के अंदर ये रह रहे होते हैं, जहां से ये खुराक हासिल करते हैं, उन एनिमल्स के अंदर ये डिजीज भी फैलाते हैं। Fertilization is internal and reproduction is sexual. Sexual तरीके से रिप्रोड्यूस करते हैं। अब जो पैरासिटिक फॉर्म है, पैरासिटिक फॉर्म के अंदर बहुत सारी मॉडिफिकेशंस हैं, क्योंकि जो पैरासाइट्स हैं वो होस्ट की बॉडी के अंदर रहते हैं। अब होस्ट की बॉडी के अंदर जब ये रहते हैं तो होस्ट की बॉडी के अंदर सरवाइव करने के लिए इनके अंदर बहुत सारी अडेप्टेशंस का होना जरूरी है, क्योंकि जब ये होस्ट की बॉडी के अंदर रहते हैं तो होस्ट के बॉडी के अंदर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, बहुत सारे केमिकल्स हैं जो इनकी बॉडी को डैमेज कर सकते हैं। लिहाजा जो इनकी बॉडी है, इसकी बॉडी के ऊपर जो कवरिंग है वो मॉडिफाइड होती है ताकि जो होस्ट के एंजाइम्स हैं, उसके जो केमिकल्स हैं, वो इनको डैमेज ना कर सकें। उसके अलावा अगर ये होस्ट के डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर मौजूद हैं तो डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर बहुत सारी मूवमेंट्स हो रही होती हैं। अब उनसे बचने के लिए इनके अंदर स्पेशल स्ट्रक्चर्स मौजूद होते हैं जिसकी मदद से ये होस्ट के जो डाइजेस्टिव ट्रैक है उसके साथ अटैच हो सकते हैं। तो इस किस्म की मॉडिफिकेशंस इनके अंदर देखने में आई हैं। उसके अलावा the body wall muscles are longitudinal, यानी इनकी बॉडी के अंदर लॉन्गिट्यूडनल मसल्स मौजूद हैं और इनके जो स्पर्म्स हैं वो अमेबॉइड हैं। अमेबॉइड से क्या मुराद है? जिस तरह अमेबा मूव कर सकता है, एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है और अपनी वो शेप भी तब्दील कर सकता है, इसी तरीके से इनके जो स्पर्म्स हैं उनके अंदर भी इसी किस्म की प्रॉपर्टी मौजूद है। इसी वजह से इनको अमेबॉइड टाइप ऑफ स्पर्म्स कहा जाता है। They consist of chemosensory organ called aphids situated on the lips. तो इसकी मदद से ये मुख्तलिफ किस्म के जो स्टिमुलस हैं उनको सेंस करते हैं। तो जो Nematodes हैं, Nematodes बेसिकली एनेलिड्स का ऐसा फाइलम है जिसके अंदर सिलोम तो मौजूद है लेकिन ये ट्रू सिलोम नहीं है, ये सिलोम के तमाम कैरेक्टर्स को पूरा नहीं करती। उसके अलावा इनके अंदर ट्यूब लाइक डाइजेस्टिव सिस्टम मौजूद है, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल हैं, इनके अंदर बायलेटरल सिमेट्री मौजूद है, इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, ये डाइमॉर्फिक हैं यानी मेल और फीमेल इनके अंदर सेपरेट सेपरेट हैं, इसके अंदर फ्री लिविंग फॉर्म भी शामिल है और इनके अंदर पैरासिटिक फॉर्म भी मौजूद है। जो पैरासिटिक फॉर्म है उनके अंदर बहुत सारी मॉडिफिकेशंस हैं ताकि ये होस्ट के बॉडी के अंदर सर्वाइव कर सके।